नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर वेद प्रकाश नवादा बिहार। आइए आज मैं आपको टॉन्सिल के बारे में कुछ जानकारी दे देता हूँ। पुराना जुकाम जब बिगड़ने लगता है, जीवाणु संक्रमण के कारण हो या बहुत ठंडा पी पी लेने के कारण हो, किसी भी कारण से गल ग्रंथि में सूजन आ जाती है, गले में दर्द होने लगता है, भोजन निगलने में तो दर्द होता ही होता है, कभी-कभी पानी भी नहीं पिया जाता है, सिर और शरीर में भी दर्द शुरू हो जाते हैं, यहाँ तक कि कभी-कभी बुखार भी आ सकता है। लेकिन अगर इस लॉकडाउन वाली स्थिति में भी आपको टॉन्सिल बढ़ गया है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। आप ये कभी नहीं सोचें कि अगर मैं हॉस्पिटल गया तो मुझे कोरोना के लिए आइसोलेट वार्ड में मुझे जाना पड़ेगा चौदह दिन के लिए। ये आपका भ्रम है। आप अपने घर में इस टॉन्सिल को दूर कर सकते हैं। आपके घर में बहुत सारी ऐसे दिव्य औषधियों का भरमार पड़ा हुआ है जिसकी जानकारी आपको सही रूप से नहीं है। आइए मैं आपको कुछ बताता हूँ। जैसे आप अपने घर में के किचन में जाएंगे तो आपके घर किचन में हल्दी होगी, गोलकी होगी जिसे लोग काली मिर्च के नाम से भी जानते हैं, और मुस्क कपूर होगी। ये तीनों आप बराबर मात्रा में ले लें और तीनों के मिला करके दो गुने मिट्टी का तेल उसमें मिला लें और पाँच छः घंटे तक धूप में रहने दें। अगले दिन उसे छान करके रख लें और उसे गले में लगाएं, काफी आराम आएंगे। पचास ग्राम अलसी के बीज ले लें और उसे कूट करके एक चम्मच घी में भून लें। ऊपर से पानी डाल करके उसका पोटली बना लें और जब अधिक गर्म नहीं हो तो कपड़े को रख करके गले पर उससे सेकें, या जब सहन करने योग्य गर्म हो तब उसे कुछ देर के लिए यहाँ पर बांध दें ताकि उसे यहाँ पर सिकाई हो जा हो सके और सूजन में राहत मिले। एक गिलास गर्म पानी में आप नमक डाल करके तीन चार बार गरारे कर सकते हैं, उससे भी काफी आराम मिलेंगे। इस लॉकडाउन वाली स्थिति में फल और सब्जी को प्रतिबंधित नहीं किया गया है, आपको बिल्कुल आसानी से मिल जाते हैं और पूर्ववत रेट में मिल रहे हैं। तो टमाटर के गर्म गर्म सूप में काली मिर्च और काला नमक मिला करके पिएं, आपके टॉन्सिल में काफ़ी आराम आएंगे। गाजर अभी काफ़ी सस्ते हैं, तो गाजर का रस में काला नमक और काली मिर्च मिला करके आप पिएं, टॉन्सिल आपसे कोसों दूर चला जाएगा। तो इस तरह के छोटे छोटे वीडियो हमारे इस लॉकडाउन वाली स्थिति में भी हमारे यूट्यूब चैनल पर रोज अपडेट हो रहे हैं, उसका भरपूर फायदा उठाएं।
फिर भी अगर किसी तरह की अन्य स्वास्थ्य संबंधी जानकारी चाहिए तो हमारे WhatsApp number eight seven zero nine eight seven one eight six eight पर आप मैसेज करें या रात्रि नौ बजे के बाद हमसे संपर्क कर लें। संपर्क करने से पहले कॉपी और कलम अपने पास रखना ना भूलें। अगर मैं कोई नुस्खा बताता हूँ या कोई मेडिसिन बताता हूँ तो तुरंत आप उसे नोट करें। आपकी सारी समस्याओं का निदान करने में मुझे काफ़ी खुशी होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो आप अपने सारे ग्रुपों में लाइक और शेयर करना ना भूलें। आप लोग इस लॉकडाउन का पाल, दिल से पालन करें, लक्ष्मण रेखा के अंदर रहें। आप लोग अपने परिवार के साथ खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मुझे इजाज़त दें। धन्यवाद।